दोस्तों, आपके पास कोई भी मोबाइल हो, किसी भी कंपनी का मोबाइल हो, यदि आपका मोबाइल हैंग करता है, लैग करता है, बैटरी जल्दी खत्म हो जाती है आपके मोबाइल की, और दोस्तों यहाँ पर आपको टेंशन है कि कहीं आपके मोबाइल के अंदर वायरस तो नहीं, तो दोस्तों केवल आपको अपने मोबाइल के अंदर एक सेटिंग को कर लेना है। और दोस्तों यकीन मानना, आपके पास कोई भी सा भी मोबाइल हो, किसी भी कंपनी का मोबाइल हो, पुराना हो, नया हो, महंगा हो, सस्ता हो, आपकी ये प्रॉब्लम जड़ से दूर हो जाएगी आज इस वीडियो को पूरा देखकर। केवल और केवल दोस्तों आपको एक सेटिंग करनी है, आपके मोबाइल की hanging problem, laging problem, आपके मोबाइल की यदि बैटरी जल्दी खत्म हो जाती है तो वो वाली प्रॉब्लम, और दोस्तों जो आपके मोबाइल में यदि वायरस है तो उसको खत्म करने की प्रॉब्लम। ये दोस्तों तीन चार प्रॉब्लम है, ये केवल एक सेटिंग को करने से आपके मोबाइल की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। अब ये आप करेंगे कैसे अपने मोबाइल के अंदर, थोड़ा इस वीडियो को ध्यान से समझना, ध्यान से देखना, हो सके तो इस वीडियो को दोस्तों अपने सभी दोस्तों के पास शेयर करना, इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, वेरी नाइस वीडियो। अब चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों यदि आपका मोबाइल भी बहुत ज़्यादा जल्दी आपके मोबाइल की बैटरी को कंज्यूम कर देता है, आपका मोबाइल में यदि आप गेम खेलते हैं तो वो लैग करता है, सही से चलता नहीं है, आप जो कुछ भी करते हैं अपने मोबाइल में, मान लीजिए कि आप कोई भी एक एप्लीकेशन को ओपन कर रहे हैं तो वो बहुत ही देर में ओपन होती है, ओके, या फिर आपका मोबाइल हैंग करता है, जैसे आप चला रहे हो ना तो मजा नहीं आ रहा है चलाने में उसको, है ना, लैग टाइप का कर रहा है, तो इस तरह की प्रॉब्लम आपकी चुटकी में सोल्व होने वाली है आज। और दोस्तों साथ ही साथ में यदि आपके मोबाइल के अंदर वायरस है जिसके बारे में आपको पता भी नहीं, तो वो वायरस भी आपके मोबाइल का दूर हो जाएगा, ओके। इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको मैं एक एप्लीकेशन का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, सबसे पहले आपको उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, ओके। यदि दोस्तों आप एप्लीकेशन का नाम जानना चाहते हो क्या है तो इस वीडियो के लास्ट में आपको बता दूंगा, ओके, या फिर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से डायरेक्ट भी डाउनलोड एप्लीकेशन को कर सकते हैं। जब पहली बार आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, इस तरीके से एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, यहां पर आप एग्री करेंगे, अलाउ पर क्लिक करेंगे, ओके। अब दोस्तों यहां पर आने के बाद आप देखेंगे, ओके, आपको वन टैप ऑप्टिमाइज मिल जाता है, ओके दोस्तों, कुछ भी नहीं करना, लेकिन दोस्तों आपको वन टैप बाद में करना है, पहले जो मैं आपको समझाने वाला हूं वो थोड़ा समझिए। आप यहां पर देखेंगे दोस्तों, यहां पर आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, चार, ओके। पहला है जंक फाइल मेमोरी बूस्ट। यदि दोस्तों आपका मोबाइल हैंग करता है, ओके, तो आपको सबसे पहले क्या करता है करना है, जंक फाइल पर क्लिक करना है और यहां पर अलाउ पर क्लिक करना है। इसके बाद ये क्या होगा, आप देख सकते हो जितनी भी जंक फाइल है, ओके, इसको ये ऑटोमेटिक क्लीन जो है करेगा। अभी आप देख सकते हो मेरा मोबाइल लाइव चल रहा है और यहाँ पर 136 एमबी जंक फाइल निकल कर आई है। मैं क्या काम करूंगा, यहाँ पर वन क्लिक क्लीनिंग 136 एमबी, एक क्लिक करते ही मेरे मोबाइल के अंदर 136 एमबी फ्री हो जाएगी और दोस्तों जो मेरा मोबाइल होगा वो हैंग होना बंद कर देगा। अब दोस्तों इसको क्लीन करने के बाद आपको यदि अपने मोबाइल की स्पीड को बढ़ाना है, बूस्ट करना है, ओके, तो यहां पर मेमोरी बूस्ट आएगा, यहां पर आप क्लिक करेंगे, ओके। जैसे दोस्तों आपके जो मोबाइल होगा ना, उसकी जो मेमोरी है ना, ओके, एक मेमोरी मोबाइल के अंदर रहती है, यदि वो दोस्तों कहीं ना कहीं दोस्तों जो है इंक्रीज होगी तो आपके मोबाइल की स्पीड भी इंक्रीज होगी। तो यहाँ पर आपकी सभी एप्लीकेशन आ जाएगी। ओके, तो आपको सिंपली क्या करना है, वन टैप बूस्ट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों क्या होगा, जितनी भी आपकी एप्लीकेशंस में ज़्यादा डेटा जो आपके मोबाइल की मेमोरी है रैम वाली वो कंज्यूम हो रही थी, उसको ये फ्री कर देगा ऑटोमेटिक। इसको जब प्रैक्टिकली करेंगे ना दोस्तों, जब आपकी समझ में आएगा, आप देख सकते हो 325 एमबी रैम रिलीज, ये रैम वाली मेमोरी है, ओके, ना कि मेमोरी वाली। इससे आपके मोबाइल की बहुत ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। आप देख सकते हो लाइव डेमो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ओके, ये करने के बाद दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पर यदि आपको फ्री ज़्यादा स्पेस करना है, यहाँ पर फ्री मोर स्पेस का ऑप्शन मिलता है, इसको आप यूज करते हैं। मैं वीडियो को शॉर्ट बना रहा हूँ, लास्ट में आपको बताता हूँ आपकी जैसे ही जंक फाइल और मेमोरी बूस्ट हो जाएगी, ओके, तो जो आपकी बैटरी होगी वो भी कहीं ना कहीं दोस्तों ज़्यादा टाइम तक चलेगी, क्योंकि जो जंक फाइल रहती है ना आपके मोबाइल के बैकग्राउंड में, वो प्रोसेसिंग कराती रहती है, जिससे कि आपके मोबाइल की जो बैटरी है बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो जाती है दोस्तों। इसको आप प्रैक्टिकली करेंगे जब जब आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। लास्ट में दोस्तों ऑप्शन है एंटीवायरस। यदि आपके मोबाइल में आपको लग रहा है वायरस है तो एंटीवायरस पर सिंपली क्लिक करना, ये आपके मोबाइल को ऑटोमेटिक स्कैन करेगा। आप देख सकते हो लाइव यहाँ पर स्कैन जो है चल रहा है। तो यदि कोई वायरस होगा तो ये आपके सामने आपको बताएगा। जैसे कि अभी आप देख सकते हो 58% 60, ओके, ये जैसे ही 100% हो जाएगा, यहाँ पर लिखा हुआ आएगा कोई वायरस है या फिर नहीं है। अब दोस्तों ये 100% हो चुका है, आप यहां पर देख सकते हो सिक्योर नो थ्री एट, मेरा मोबाइल पूरा सिक्योर है। तो आप भी पता कर सकते हैं कि आपका मोबाइल सिक्योर है फिर या नहीं है। यदि आपका मोबाइल सिक्योर नहीं होगा तो यहां पर डिलीट करने के लिए ऑप्शन आएगा, जो वायरस होगा आपको सिंपल उसको डिलीट जो है कर देना है। ओके, तो इस तरीके से दोस्तों लास्ट में जाके आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा वन टैप ऑप्टिमाइज, आप इस पर क्लिक करेंगे और जितने भी ये जो दोस्तों तीनों के तीनों प्रोसेस है ये ऑटोमेटिक ही विदाउट किसी टेंशन के ये आपके मोबाइल में अप्लाई जो है आपका मोबाइल ऑटोमेटिक कर देगा। ओके, तो यहाँ पर थोड़ा वेट करना है, जैसे ही अप्लाई हो जाएगा सिंपली आपको क्या करना है, इस तरीके से यहाँ पर बैक कर देना है। यहाँ पर ये तीनों हो चुके हैं, आप देख सकते हो। ओके, तो इसके बाद यहाँ पर ऑप्टिमल आ गया है लिखा हुआ, यानी कि बिल्कुल सेफ है मोबाइल। ओके, तो इस तरीके से दोस्तों आपको ये एप्लीकेशन को यूज करना है। एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप जो है प्ले स्टोर में जाकर डायरेक्ट ही सर्च कर सकते हो स्मार्ट असिस्ट। ओके, ये एप्लीकेशन का नाम है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी, कुछ ना सीखने को मिला होगा। एक बार प्रैक्टिकली करके देखना, बहुत ही मजा आएगा आपको। तो ये था वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।